हेलो एंड नमस्कार everyone, I am doctor Megha और आज इस video में हम बात करेंगे osteoarthritis के बारे में और आप अपने osteoarthritis को सात से दस दिन के अंदर कैसे ठीक कर सकते हैं, परमानेंटली आप अपने जोड़ों की सूजन से और दर्द से कैसे आराम पा सकते हैं, आज हम इस video में वो डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले समझेंगे osteoarthritis बेसिकली होता क्या है। Osteoarthritis जो है वो क्यों डेवलप होता है। सपोज़ दो बोन्स हैं, एक के ऊपर एक, सपोज़ पैर की ही बोन है या हाथ की ही बोन है, ये यहाँ पर दो बोन्स होती हैं हमारी और एक यहाँ पर बोन है, राइट। तो इनका जो एंड्स हैं, इसका एंड है और इसकी स्टार्टिंग है, जब ये दोनों मिल रहे हैं तो ये यहाँ पे जॉइंट बना रहे हैं, ठीक है। और भी बॉडीज़ में जगह जगह जॉइंट्स होते हैं, तो मैं यहाँ का रेफरेंस ले रही हूँ कि यहाँ पर ये जॉइंट्स बन रहा है, ठीक है। अब जॉइंट में इनके अलावा cartilage भी है और साइनोवियल फ्लूइड भी है। जब आपकी बॉडी में cartilage कम होता है या कम होने लगता है ड्यू टू एनी रीज़न और साइनोवियल फ्लूइड कम होता जाता है, तो ये बोन्स आपस में रगड़ने लग जाती हैं, जिसकी वजह से cartilage, साइनोवियल फ्लूइड और बोन का वियर एंड टीयर हो जाता है, घिस जाती हैं, जिसकी वजह से आपको सूजन और पेन डेवलप होता है। अब osteoarthritis किसी भी एज में हो सकता है और ये होता ज़्यादा फीमेल्स में है, क्योंकि फीमेल्स की बॉडी puberty के टाइम चेंज होती है, pregnancy के टाइम चेंज होती है, post-pregnancy चेंज होती है और then menopause पे चेंज होती है। तो हार्मोन्स, Vitamin D की कमी, Calcium की कमी, ये सारे फैक्टर्स, Overweight, lifestyle, ये सारे फैक्टर्स उनकी बोन में प्रॉब्लम शुरू कर देते हैं, इन्फ्लामेशन और पेन शुरू कर देते हैं। बट ये मेल्स में भी पाया जाता है, ऐसा नहीं है कि फीमेल्स में पाया जाता है, लेकिन फीमेल्स में कंपैरेटिवली ज़्यादा पाया जाता है। रीजंस क्या-क्या हो सकते हैं, जैसे मैंने बताया, हार्मोन्स इम्बैलेंस, क्योंकि फीमेल की बॉडी या किसी की भी बॉडी चेंज तो होती ही है, फीमेल की बॉडी स्पेशली puberty पे चेंज होगी, pregnancy पे चेंज होगी, post-pregnancy चेंज होगी, menopause पे चेंज होगी। ये फैक्टर्स उनकी बॉडी में ये चेंजेस ला देते हैं और ये डिसऑर्डर डेवलप कर देते हैं। बाकी जो जनरल फैक्टर्स हैं जो मेल्स और फीमेल्स दोनों को ऑस्टियो होता है, उनमें क्या-क्या फैक्टर्स हो सकते हैं। Overweight हो सकता है, पेशेंट अपने BMI Body Mass Index से Overweight है, या फिर Calcium Vitamin D की डेफिशिएंसी हो सकती है, Lifestyle हो सकता है, या फिर कोई Auto-immune disorder हो सकता है, डायबिटीज़ हो सकती है। तो ये सारे जो फैक्टर्स होते हैं ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं osteoarthritis के। सबसे मेजर फैक्टर जो होता है वो होता है कॉन्स्टिपेशन। जॉइंट्स पेन के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें मैक्सिमम कॉन्स्टिपेशन की कंप्लेंट्स मिलती है। तो अगर ये चीज़ें आपको हैं तो आप मोर लाइकली डेवलप कर सकते हैं गठिया का दर्द।
अब वो गठिया का दर्द चाहे ऑस्टियो हो चाहे रूमेटॉइड हो, कुछ भी हो सकता है, बट ये पॉसिबल है कि आपको अगर ये फैक्टर्स हैं तो आप आगे जाके osteoarthritis के या रूमेटॉइड arthritis के पेशेंट बन सकते हैं। तो ये तो हमने जान लिया कि osteoarthritis हुआ कैसे, उसके पीछे का कॉज क्या है या पैथोलॉजी क्या है या क्यों होता है या किन में होता है। अब हम एक टिप के बारे में बात करेंगे जो आपको सात से दस दिन के अंदर ही osteoarthritis के दर्द से आराम दिला सकता है। सबसे बड़ा तो आपको क्या करना है, सबसे बड़ा जो टिप है वो है सुबह आप दालचीनी का पाउडर बना के उसमें एक या दो चम्मच शहद डाल के और आधा चम्मच दालचीनी पाउडर बना के एक से दो चम्मच शहद में आप उसका पेस्ट बना लें और उसको रोज़ खाली पेट सुबह गर्म पानी के साथ लें। ये जो नुस्खा है और ये जो होम रेमेडी है आपको सात से दस दिन में आपके किसी भी जोड़े के दर्द से आराम दिला सकता है, गठिया के दर्द से आराम दिला सकता है। मैं दोबारा रिपीट कर देती हूँ, आपको क्या करना है, दालचीनी का पाउडर बनाना है, आधा चम्मच दालचीनी लेना है और एक से दो चम्मच उसमें शहद मिला के सुबह खाली पेट गर्म पानी से ले लेना है। उससे क्या होगा, आपके बोन्स की जो इन्फ्लेमेशन है वो कम हो जाएगी और आपको दर्द में आराम मिल जाएगा। नेक्स्ट जो टिप है वो भी आपको सात से दस दिन में आराम दिला सकती है। आपको सेम अगेन दालचीनी का पाउडर लेना है, आपको उसमें शहद डालना है, आपको उसी में सौंठ डालना है और हल्दी पाउडर डालना है। थोड़ा सा पानी मिला के एक पेस्ट बन जाएगा और उस पेस्ट को, जैसे अगर इन बोन्स में दर्द है, रिस्ट बोन में दर्द है, एल्बो में है या नी में है, किसी भी जॉइंट पे आप अप्लाई करके छोड़ दीजिए, उससे आपको दर्द में बहुत जल्दी आराम आ जाएगा और सात से दस दिन में आप अपने दर्द में आराम पा पाएंगे। आप ये फॉलो करना शुरू करें और मुझे बताएं कि आपको इन नुस्खों से कितना आराम आता है और ये कैसे असर करते हैं। और अगर आप काफ़ी सालों से अपने जोड़ों के दर्द से पीड़ित हैं, गठिया के दर्द से पीड़ित हैं, तो आप हमारे डॉक्टर से कंसल्टेशन लें, उन्हें फ़ोन करें, उन्हें रिपोर्ट्स भेजें, मुझसे आके मिलें और अपने गठिया के दर्द से हमेशा के लिए छुटकारा पाएं और इसे जड़ से ख़त्म करें। और आपको किसी और पे डिपेंड रहने की ज़रूरत नहीं है। तो आप अपना ध्यान रखें, इन्हें फॉलो करें और हमें कांटेक्ट करें अगर आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं या अगर आप अपने गठिया के दर्द को परमानेंटली ठीक करना चाहते हैं तो। Thank you and take care.